अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. मैं हूं HatafNazim और मेरे चैनल पे मिलती हैं आप लोगों को बहुत सारी professional क्लासेस। इसके अलावा मैं अपने चैनल पे देती हूं आप लोगों को बहुत सारी प्रोडक्ट के रिव्यूज़। तो आज की क्लास आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट लगने वाली है क्योंकि आज की क्लास में मैं आप लोगों को दूंगी मेकअप की colortheory. हेयर की colortheory आप लोग पढ़ते थे, आज आप लोगों को मेकअप की colortheory के बारे में बताऊंगी। makeupcolortheory जो है वो समझना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप लोग अपने आई शेड्स को अच्छे तरीके से समझ सकें, ड्रेस के अकॉर्डिंग आई शेड्स को चूज़ कर सकें। इसके अलावा फाउंडेशन को अपनी अंडरटोन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकें। अंडरटोन क्या होती है ये भी आप लोगों को पता चलेगा। अंडरटोन की डिटेल क्लास जो है वो मैं आप लोगों को अब कल दूंगी। आज की क्लास में आप लोगों को एक तो मैं colortheory बताऊंगी, इसके अलावा जी अंडरटोन के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे ताकि आप लोगों को जज करना आ जाए कि आपकी अंडरटोन क्या है और उसके अकॉर्डिंग आपने शेड्स कैसे सेलेक्ट करने हैं। अक्सर कोई शेड आप पिक करते हैं वो आपकी स्किन पे अच्छा नहीं लग रहा होता या वो आपको सूट नहीं कर रहा होता, तो इसका मतलब ये होता है कि हम अंडरटोन से रिलेटेड शेड नहीं लगा रहे जो अंडरटोन की रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात, आई शेड पैलेट को समझना आप लोगों को इस थ्योरी के बाद बहुत ईजीली आ जाएगा। फाउंडेशन भी समझ जाएंगे, लिपस्टिक के शेड्स भी आपको कौन से सूट करते हैं और कौन से आपके लिए नो है, येस और नो आप लोगों को पता चलेगी। तो ये सारी चीज़ें जो है अब अपनी हम फर्दर थ्योरी में सीखेंगे। आज की क्लास में मैं आप लोगों को colortheory करवाऊंगी, colorwheel को समझाऊंगी और आप लोगों को समझाऊंगी कि अंडरटोन क्या है। इसके बाद जी अंडरटोन को चेक कर कैसे करते हैं, क्या क्या चीज़ आप लोगों पे सूट करती है, वो कल की क्लास में होगा और फिर फर्दर आगे क्लासेस चलती रहेंगी। तो makeupart इस क्लास को ज़रूर देखें, ब्यूटिशियंस इस क्लास को ज़रूर देखें। तो चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि मैं आपको प्रॉपर colorwheel के ज़रिए और इन चार्ट्स के ज़रिए सिखाऊंगी। तो इसको आपने मुश्किल नहीं समझना, आप भी ऐसे पेपर निकलवा सकते हैं
जी। तो चलें अब मैं आप लोगों को गाइड करती हूँ colorwheel से। सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइमरी शेड्स की, ठीक है, प्राइमरी कलर्स की। colorwheel में प्राइमरी कलर जो हैं वो है जी रेड, ब्लू और येलो। ये वो शेड्स हैं जो नेचुरल हैं, ठीक है, ये पहले से बने हुए हैं, इनको हम बना नहीं सकते। अब अगर रेड की बात की जाए तो रेड जो है वो ब्लड है हमारा, ठीक है। ब्लू की बात की जाए तो ब्लू आपको स्काई में दिखता है। येलो की बात की जाए तो येलो भी आप लोगों को मिलता है जी ग्रास में, इसके अलावा फ्रूट्स में, फ्लावर्स में।
येलो।
तो ये जो है नेचुरल कलर है, ये हमने खुद से नहीं बनाए हुए और ना ही। और जी बाकी जो सेकेंडरी शेड्स हैं वो इन तीन शेड्स से मिलके बनते हैं, ठीक है। अपने जहन में बिठा लें, लिख लें, बना लें, कोई चार्ट बना लें आप, और वहाँ पे बेशक अगर आपके पास ये आप ये प्रिंट नहीं निकलवाना चाहते तो फिर आप ऐसा कर लें कि आप लिख लें, यानी येलो, ब्लू और रेड जो हैं वो नेचुरल कलर हैं, प्राइमरी शेड्स हैं। इन तीन शेड्स के साथ फिर बाकी शेड्स बनते हैं। अभी मैं यहाँ नहीं आ रही हूँ, ये बात हम जो है वो बाद में करेंगे, ठीक है। अभी सिर्फ बात हो रही है प्राइमरी शेड्स की। आप लोग लिखें, एक चार्ट बनाएं, लिखें प्राइमरी शेड्स, प्राइमरी में लिखें रेड, ब्लू और येलो, ठीक है। उसके बाद जी नेक्स्ट पे चलते हैं।
नेक्स्ट हम आ गए हैं जी सेकेंडरी शेड्स पे। सेकेंडरी शेड्स जो हैं वो हैं जी ग्रीन, ऑरेंज और पर्पल। अब ये चार्ट जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, लेकिन अभी मैं इस साइड को हाइड करके आपको ये दिखा रही हूँ कि जो सेकेंडरी शेड्स होते हैं वो ग्रीन, ऑरेंज और पर्पल होते हैं और ये प्राइमरी शेड से मिलके बनते हैं, ठीक है। दो प्राइमरी शेड्स मिलके सेकेंडरी शेड बनाते हैं। और उसमें अब आप देख लें कि ग्रीन शेड कैसे बनता है, ब्लू और येलो को मिक्स करके। येलो सॉरी ऑरेंज शेड जो बनता है वो येलो और रेड को मिक्स करके, रेड और ब्लू को मिक्स करके जी वायलेट बनता है या पर्पल बनता है, ठीक है। ये हो गए हमारे तीन सेकेंडरी शेड्स। ऊपर लिखें सेकेंडरी, नीचे लिखें ये थ्री शेड्स। और अगर आप अपनी एक्सप्लेनेशन लिखना चाहते हैं कि आपको याद रहे कि ये शेड्स बनते कैसे हैं तो आप ये भी लिख लें। जैसे ये चार्ट है इसको भी एज it is उतार सकते हैं, बेशक कलर ना करें लेकिन रेड और ब्लू लिख लें, येलो और रेड लिख लें, ब्लू और येलो लिख लें, और ये आप लोगों के लिए यादगार भी रहेगी और आप लोग इजीली, अगर आप लोगों को कहीं पे कंफ्यूजन होगी तो आप चेक कर सकते हैं। लेकिन मैं इतनी गारंटी दे रही हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को ये इजीली अभी याद हो जाएगा। आप लोग बार बार मुझसे रिक्वेस्ट करते थे कि हम कैसे सेलेक्ट करें, हम कैसे चूज़ किया करें, ड्रेस के अकॉर्डिंग कैसे चूज़ किया करें शेड्स, तो आज आप लोगों के लिए मैं ये क्लास लेके आई हूँ स्पेशल। तो अब पहले आप इस थ्योरी को समझेंगे, उसके बाद हम step by step next steps पे जाएंगे ताकि आप लोगों को क्लियर होता जाए कि कैसे इस थ्योरी को आपने अपने अंदर पेनिट्रेट करना है। और बहुत इजीली हो जाएगी और इजीली आप इसको चेक भी कर सकते हैं, कलर्स को, अपनी अंडरटोन को भी चेक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट शेड कार्ड पे आ जाते हैं जो कि हैं जी टर्शियरी कलर, और ये बनते हैं जी प्राइमरी और सेकेंडरी को मिक्स करके, ठीक है। प्राइमरी शेड, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी को जब मिक्स करते हैं तो जो थर्ड शेड बनता है वो होता है जी टर्शियरी कलर, ठीक है। तो वन प्राइमरी और वन सेकेंडरी शेड को मिला के सिक्स शेड्स बनते हैं जो कि है yellow orange, red orange, red violet, blue violet और ब्लू ग्रीन। इसके अलावा जी येलो ग्रीन, ठीक है ना। ये लाइटर शेड्स बन जाते हैं। अब देखें एक येलो और ऑरेंज को मिक्स करके येलो ऑरेंज बन रहा है, रेड और ऑरेंज को मिक्स करके रेड ऑरेंज बन रहा है, रेड वॉयलेट को मिक्स करके रेड वॉयलेट बन रहा है, ब्लू वॉयलेट को मिक्स करके ब्लू वॉयलेट बन रहा है, ब्लू ग्रीन को मिक्स करके ब्लू ग्रीन बन रहा है और येलो ग्रीन को मिक्स करके येलो ग्रीन बन रहा है। अब देखें इस ग्रीन में और इस ग्रीन में फ़र्क है, ये प्योर ग्रीन है और ये येलोइश ग्रीन है। उस, उसी तरह यहाँ पे जो ब्लू ग्रीन है ये प्योर ब्लू नहीं है, ठीक है ना। देखें तो आप लोगों को इसका टिंट में पता चल रहा है कि इसमें ग्रीन भी ऐड है ब्लू में। उसी तरह जी ब्लू वॉयलेट, ये ब्लूइश सा वॉयलेट है, एक्चुअल वॉयलेट जो है वो ये शेड होता है, तो ब्लूइश वॉयलेट जो है वो ये है। रेड वॉयलेट में भी आपको रेड शेड जो है वो ज़्यादा लगेगा और वॉयलेट जो है वो मिक्स होता हुआ लगेगा, एग्जैक्ट वॉयलेट जो है वो ये है।
इसी तरह रेड ऑरेंज में ना ये आपको रेड लग रहा है ना ये ऑरेंज लग रहा है, इसको हम इसीलिए बोलते हैं जी रेड ऑरेंज। तो येलो ऑरेंज जो है वो प्योर येलो ये है, ऑरेंज ये है, दोनों को मिक्स करके ये शेड बनता है, ठीक है। ये टर्शियरी कलर हो गए, प्राइमरी शेड्स ये हैं और उसके बाद जी सेकेंडरी शेड्स ये हैं। तो उनके साथ जो मिल के बनती है शेड्स, हमारी लिस्ट जो होती है वो ये है, आपको मैंने दिखा दी है, इनको आप नोट कर लें, ठीक है। अगर इस चार्ट को आप स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें। इसी तरह अगर हम आई शेडो पैलेट में आ जाते हैं तो आप लोगों को मैं यहाँ पे समझाती चलूँ कि आपके पास येलो ऑरेंज आपने शेड लेना है तो यहाँ पे ये दो चीज़ें आपको गाइड करेंगी कि अगर आप येलो और ऑरेंज को मिक्स करेंगे तो येलोइश ऑरेंज आप लोगों को मिलेगा। इसी तरह अगर आप रेड और ऑरेंज को मिक्स करेंगे, आपके पास रेड ऑरेंज शेड नहीं है अगर पैलेट में, तो इन दो शेड्स को मिक्स करेंगे तो आपको ये मिलेगा। यहाँ पे ये एक छोटा सा पॉइंट आपको समझा रही हूँ कि आई शेड्स को सिलेक्ट करने में आपको थोड़ा सा इस तरह से भी गाइडलाइन मिलेगी। और इसके अलावा आगे मैंने आप लोगों को बताना है कि इसकी मिक्सिंग कैसे करनी है, कैसे इनको वाइट ऐड करके लाइट करना होता है, कैसे आपने ब्लैक ऐड करके इनको डार्क करना होता है। अच्छा, एक और बात आप लोगों को बताती चलूँ कि ब्राउन कलर जो है वो colorwheel में नहीं होता। तो ब्राउन कलर को हम कैसे बनाते हैं वो जी रेड, ब्लू और येलो को जब हम मिक्स करते हैं, यानी तीन प्राइमरी शेड्स को मिक्स करें तो ब्राउन बनता है। ये अपने जहन में रखें कि हमेशा तीन जो हमारे प्राइमरी शेड्स हैं उनको मिक्स करके ब्राउन शेड बनता है। अच्छा जी, अब नेक्स्ट टॉपिक जो है वो हमारा है जी कम्प्लीमेंट्री कलर्स। प्राइमरी को भूल जाएं, ठीक है, ये मैंने आप लोगों के लिए व्हील यूज़ करना है, colorwheel. आपने जो है वो हेडिंग लिखनी है जी कम्प्लीमेंट्री कलर। कम्प्लीमेंट्री कलर अब होते क्या है ये मैंने आप लोगों को बताना है। कम्प्लीमेंट्री शेड्स जो हैं वो शेड्स होते हैं जो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं colorwheel में, ठीक है ना। अगर आपको मैं कंसीलिंग समझाती रही हूँ तो उसमें भी हम कम्प्लीमेंट्री शेड यूज़ करते रहे हैं। इसके अलावा कलर करेक्टिंग भी में भी आप कम्प्लीमेंट्री कलर यूज़ करते हैं। और देखें एक दूसरे के जो अपोजिट होते हैं वो टोन को आपकी लेवल करने के लिए कलर यूज़ होते हैं। मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि अगर आपके फेस पे कोई रेड स्पॉट्स हैं तो उनको कवर करने के लिए आप यूज़ करते हैं जी ग्रीन करेक्टर, ऐसा ही है ना। तो ये देखें एक दूसरे के अपोजिट हैं। इसके अलावा जो डार्क सर्कल्स हैं हमारे वो ब्लूइश से होते हैं या वायलेट से होते हैं, बहुत लाइट वायलेट होता है उसमें, लेकिन ब्लूइश से होते हैं, ठीक है ना। और जो ब्लू अगर आप नज़दीक से बिल्कुल देखें तो उनका टिंट जो है वो ब्लू होता है। और हम मैंने आप लोगों को अक्सर बताया कि जो आपके डार्क सर्कल्स हैं वो कट होते हैं जी ऑरेंज बेस से, ठीक है ना, ऑरेंज करेक्टर से। तो अब ब्लू के अपोजिट आप देख लें ऑरेंज है, ठीक है ना। इसी तरह अगर आपने पर्पल, आपकी कोई वेन्स हैं या अक्सर पर्पल स्पॉट्स भी होते हैं तो उनको कवर करने के लिए आपको येलो करेक्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये हो गए जी अपोजिट शेड्स, आपने कैसे कवर करना है इन चीज़ों को। तो अब देखें जब आप ब्लू को सॉरी रेड को ग्रीन से कट करेंगे या ग्रीन को रेड से कट करेंगे तो आपकी जो न्यूट्रल हो जाएगी, वो जो स्पॉट्स हैं ना आपके स्किन टोन से मिक्स होते हुए लगेंगे।
इसी तरह जब आप ऑरेंज के साथ ब्लू को कट कर लेते हैं, यानी डार्क सर्कल्स को कट कर लेते हैं, तो वो आपकी स्किन टोन से मैच होने लग जाती है। तो न्यूट्रल करने के लिए स्किन टोन को और स्किन टोन के साथ मैचिंग करने के लिए या एक आप अपनी स्किन को लेवल करने के लिए, फ्लॉलेस करने के लिए आप जो यूज़ कर रहे होते हैं वो कम्प्लीमेंट्री शेड्स यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। अनइवन स्किन को इवन करने के लिए और अपनी स्किन को इवन करने के लिए, एक्चुअली ये मैं वर्ड बोलना चाह रही थी जो मेरे जहन में नहीं आ रहा था। तो जी इवन करने के लिए आप ये सब कम्प्लीमेंट्री शेड्स जो हैं वो यूज़ करते हैं। येलो को कट करता है जी ब्लू, रेड को कट करता है ग्रीन और पर्पल को कट करता है जी ऑरेंज, वही यानी ब्लू को कट करता है ऑरेंज, ब्लूइश पर्पल जो शेड होते हैं। तो अब बात करते हैं जी अंडरटोन की। अब अंडरटोन क्या होती है आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपकी अंडरटोन क्या है। वार्म अंडरटोन होती है, कूल अंडरटोन होती है और जी न्यूट्रल अंडरटोन होती है। अब वार्म टोन वो होती हैं जो हमारे मैदानी इलाकों में रहने वाले लोग हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी, सूरज की शुआएँ डायरेक्ट पड़ रही हैं, वहाँ पे जो लोग होते हैं उनकी अंडरटोन जो है वो वार्म होती है, ठीक है ना। हम एशियन जो हैं वो मोस्टली वार्म टोन के हैं। इसी तरह अगर हम नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ चले जाएँ, अगर आप कश्मीर साइड पे चले जाएँ, आप नारान कागान चले जाते हैं, आप मरी वाली साइड पे चले जाएँ, वहाँ के लोग आप देखें कि उनकी स्किन जो है वो बहुत ज़्यादा रेडिश सी और पिंकिश सी और वाइट होती है, क्योंकि वो बहुत ठंडे इलाके हैं, वहाँ पे डायरेक्ट जो रेज़ हैं सूरज की वो नहीं पड़ रही हैं, उनकी स्किन डैमेज नहीं होती है और वैसे भी वो कूल एरिया में रह रहे हैं तो उनकी अंडरटोन भी जो है वो कूल है। और इसी तरह हम लोग जो हैं वो वार्म एरिया में रह रहे हैं तो हमारी अंडरटोन भी वार्म होती है। और थर्ड अंडरटोन जो है वो होती है जी न्यूट्रल। अब इनकी क्वालिटीज़ मैंने आप लोगों को बतानी है, वो मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। इस तरह से क्लास बहुत लंबी हो जाएगी तो आप लोगों के लिए समझना मुश्किल हो जाएगा, वो एक अलग से टॉपिक रखूंगी, लेकिन मैं ज़रा सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा आप लोगों को बता रही हूँ। और अंडरटोन को समझना इसलिए ज़रूरी है कि आपको अपने फाउंडेशन शेड्स जो हैं वो लेने होते हैं, तो उनके लिए आपको अंडरटोन समझना बहुत ज़रूरी है, वो भी कवर करेंगे। तो न्यूट्रल अंडरटोन, जो वार्म अंडरटोन की क्वालिटीज़ और कूल अंडरटोन की क्वालिटीज़ मिक्स करके जो टोन बनती है वो जी न्यूट्रल अंडरटोन होती है, ठीक है। तो उस पर बात करेंगे कल की क्लास में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को शेड कार्ड समझ आ गया होगा, आप लोगों को समझ आ गया होगा कि कलर की कौन सी मिक्सिंग करते हैं तो कौन सा कलर बनता है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कौन से शेड में आपने क्या क्या मिक्स करते जाना है और कैसे आपने अंडरटोन के अकॉर्डिंग अपने आई शेड्स को सिलेक्ट करना है और लिपस्टिक को सिलेक्ट करना है और अपने फाउंडेशन को सिलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्लास में ये सब कुछ आपको पता चलने वाला है। तो क्लासेस अब आपने देखनी है, professional क्लासेस आप लोगों के पास आने वाली हैं, makeupart के लिए भी ये कोर्स जो है बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। तो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किए बगैर यहाँ से मत जाइएगा। मैं इंशाल्लाह मिलूंगी आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।